स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल GYAN RATH पर। तो यहाँ पर RRB NTPC एग्जाम का आपका जो एग्जाम schedule है वह आपका जो है रेलवे के द्वारा आपका जो है घोषित कर दिया गया है। तो इस वीडियो में इसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। तो आप सभी लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियो मिलते रहें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, for recruitment of the various NTPC graduate and under graduate post, notice on exam schedule for CBT 1। तो जो आपका CBT 1 का है उसका एग्जाम schedule RRB ने घोषित कर दिया है। तो यहाँ पर पहला देख सकते हैं, the first stage CBT will be held in multiple phase in order to ensure adherence to all the COVID-19 guideline for the large number of eligible candidate approx 1.25 crore. Accordingly, the first phase of the exam is scheduled for 23 lakh. तो आपका जो पहले फेज का एग्जाम होगा उसमें 23 लाख जो आपके कैंडिडेट हैं, जितने स्टूडेंट हैं, तो पहले फेज में 23 लाख का आपका पेपर होगा। आगे कहा गया जो पहला फेज होगा वो होगा 28/12/2020, यानी 28 दिसंबर से 13 जनवरी तक। तो पहला फेज आपका 28 दिसंबर से शुरू हो रहा है, जो आपका चलेगा 13 जनवरी 2021 तक, और इसमें आपका टोटल 23 लाख लोगों का पेपर होगा। फिर आगे कहा गया है the remaining eligible candidate will be schedule in subsequent phase and will be intimated accordingly. तो उसके बाद कहा जाए कि आपके जो बचे हुए जो कैंडिडेट होगा उनका जो अगले आने वाले फेज होगा उनमें होगा और उनको उनके बारे में सूचना दे दी जाएगी। फिर दूसरा पॉइंट कहा गया है for the candidate who are schedule in particular phase 2.1 में दिया गया है the link of for viewing the exam city and date and downloading of travelling authority for SC ST candidate will be made available of RRB website 10 days पहले। यानी आपका जब जिनका पेपर जो है जब होगा उससे 10 दिन पहले आपका लिंक आ जाएगा, जहां पर आप अपनी एग्जाम सिटी और अपना डेट ऑफ जो डाउनलोडिंग होगी आपके ट्रेवलिंग पास वो आप जो है डाउनलोड कर सकते हो। फिर आगे कहा गया कि जो आपका एडमिट कार्ड होगा जो डाउनलोड वो आपका एग्जाम से जो आपका 4 दिन पहले जो आपकी डेट होगी उससे 4 दिन पहले आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे। फिर आगे कहा गया है तीसरा point, information to the candidate who is not scheduled in a phase on accessing the link for viewing the exam city and date, message will be displayed, dear candidate, you are not scheduled in the present phase, please wait for intimation for RRB। तो जिनका एग्ज़ाम जो है आपका 28 दिसंबर से अगर 13 जनवरी के बीच में नहीं होगा तो जब वो आप व्यू करोगे, आप आपका मॉक जो आपका लिंक होगा वहाँ पर सिटी देखने का, तो वहाँ पर आपको जो मैसेज आएगा वो दिखाएगा कि आपका एग्ज़ाम अभी प्रेजेंट जो फेज चल रहा है उसमें आपका एग्ज़ाम नहीं है, आप जो है आरआरबी की जो सूचना है उसका इंतज़ार करें।
फिर आगे कहा गया है forgot application registration number link will be made available on all the RRB official website to assist candidate who forgot their application registration number in retrieving their application registration number. तो जिनका आपका जो लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या अपना एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन नंबर भूल चुके हैं तो उनके लिए एक अलग सा लिंक सभी आरआरबी की साइट पर दे दिया जाएगा, जिससे कि वे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या एप्लीकेशन नंबर को देख सकें। फिर पांचवा कहा गया है candidate are advised to refer only to the official website of RRB for latest update. तो किसी भी लेटेस्ट अपडेट के लिए आपको कहा गया है कि आप आरआरबी की जो है वेबसाइट को जो है विजिट करें। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो है RRB NTPC का जो एग्ज़ाम schedule है वो आपका पहले फेज का शुरू हो गया है, जिसमें आपका पहला जो फेज चलेगा वो 28 दिसंबर से 13 जनवरी 2021 तक चलेगा और इसमें टोटल 23 लाख कैंडिडेट्स का पेपर होगा। और ये था आपका जो लेटेस्ट आपका जो अपडेट था RRB NTPC CBT 1 exam से रिलेटेड। तो आप सभी लोग अगर चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को जो नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा होगा उस पर क्लिक कर सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आने वाले टाइम में आपको ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें।